सल्मान खान की कत्रीना के लिए पॉजेसिवनेस आपको प्लानिट बॉलिवुड दिखा चुका है लेकिन अब बारी है सल्मान के लिए कत्रीना की पॉजेसिवनेस दिखाने की सल्मान जितने काट्रीना के क्लोज हैं काट्रीना भी उतनी ही सल्मान के करीब है इसलिए तो सब के सामने काट्रीना ने आलिया से कहा कि सल्मान उनके हैं और सल्मान को वो उनके लिए ही छोड़ दे दरसल एक इंट्रव्यू के दौरान आलिया से पूछा गया कि क्या वो सल्मान के साथ काम करेंगी तो इस पर आलिया ने कहा कि वो तो सल्मान के साथ काम करने को तैयार है लेकिन ये सल्मान पर डिपेंट करता है कि वो उनके साथ काम करेंगे या नहीं ऐसे में आलिया अपना जवाब पूरा कर ही रही थी कि तभी कट्रीना ने आलिया को इंटरॉप्ट करते हुए कहा प्लीज सल्मान को मेरे लिए छोड़ दो तुम वरुन को रखो मतलब किसी और आक्ट्रिस के मूँ से कट्रीना सल्मान का नाम भी नहीं सुनना पसंद करती है एक ही दिन में हुए दो अलग-अलग इवेंस पर जाने अन जाने सल्मान और कट्रीना ने एक दूसरे के लिए अपनी नजदी की बिना कुछ कहे ही बया कर दी रंबीर से ब्रेक अप के बाद जबसे कट्रीना ने सल्मान के साथ टाइगर जिंदा है में काम करना शुरू किया है तब से सल्मान और उनकी क्लोजनेस की खबरे ना सिर्फ आई हैं बलकि रह रहकर सब को दिखी भी हैं ऐसे में सलमान काट्रीना की क्लोजनेस और बॉन्डिंग की न्यूज जितनी तेजी से फैल रही है उतनी ही तेजी से यूलिया और सलमान के रोमान्स की न्यूज दम तोड रही है आना कि सलमान यूलिया के बीच प्रॉबलम की फिलहाल कोई न्यूज नहीं है लेकिन कोई special connection कोई फिलहाल नहीं देख रहा है पजोती सिंग जूम मुंबाई